हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, NEET 2021 counselling जो है वो जनवरी तक डिले हो चुकी है, ये बात आप सभी जानते हैं। इसका कारण क्या है? तो एमसीसी ने एक स्टेटमेंट जारी की थी दोस्तों दो दिन पहले, जिसमें उन्होंने बोला था कि 6 जनवरी तक आपकी जो है NEET 2021 की काउंसलिंग शुरू नहीं हो पाएगी। उसका कारण ये है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो ईडब्ल्यूएस का 8 लाख वाला जो केस चल रहा है दोस्तों, वो अभी तक फारिग नहीं हुआ है। उसकी अगली सुनवाई 6 जनवरी को होनी है। उसके बाद एक या दो सुनवाई और भी हो सकती है दोस्तों। तो 10 जनवरी तक आपकी काउंसलिंग शुरू नहीं होने वाली है। लेकिन दोस्तों आपकी स्टेट काउंसलिंग कब से स्टार्ट होने वाली है और NEET 2022 एग्जाम पर इस काउंसलिंग डिले होने से क्या इफेक्ट पड़ेगा, जो 2022 की Exam Date है दोस्तों वो कब होगी। साथ में बात करूं दोस्तों, अगर आपके 300 नंबर है या उससे थोड़े ज़्यादा है दोस्तों, तो आप जो है कैसे MBBS कर सकते हैं लो बजट में, लो मार्क्स में दोस्तों, या फिर MBBS अब्रोड करना चाहते हैं या फिर प्राइवेट कॉलेज से करना चाहते हैं, तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने डायरेक्ट इस नंबर का व्हाट्सएप लिंक दे दिया है, या दोस्तों नीचे गूगल फॉर्म का लिंक भी है दोस्तों, उसको आप फिल कर देते हैं तो टीम आपको अपने आप कॉन्टैक्ट कर लेगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम स्टेट काउंसलिंग के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों कर्नाटका के अंदर आज से ही काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो रही है। K E A begin registration for U G NEET today on K E A dot K A R dot N I C dot in schedule here. तो दोस्तों आप ये शेड्यूल यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ये वेबसाइट है, इस पर जा करके। साथ में दोस्तों जो बात करें अब हरियाणा यूपी की दोस्तों, तो इन स्टेट में अभी काउंसलिंग में टाइम लगेगा, कम से कम दोस्तों 15 से 20 दिन यहाँ पर लग जाएंगे, क्योंकि इनकी जो काउंसलिंग है वो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग शुरू होने के आसपास ही होती है, तो इनमें टाइम लग सकता है दोस्तों। कुछ स्टेट्स में काउंसलिंग शुरू हो चुकी है, उनकी वीडियोज हमने बना के आपको प्रोवाइड करवा रखी है, वीडियो सेक्शन में जाके जरूर देख लें दोस्तों। और दोस्तों जो बात करें NEET 2022 Exam Date की, तो आपका एग्जाम जो है दोस्तों वो अक्सर मई में होता है, लेकिन जो last year एग्जाम हुआ है 2021 में, ये काफ़ी ज़्यादा लेट हुआ है दोस्तों। और ऊपर से आपका जो सीबीएसई बोर्ड एग्जाम है दोस्तों, वो जो है आपके मई और जून में खत्म होने वाले हैं। तो जुलाई एंड में हम संभावना कर रहे थे कि आपका एग्जाम हो सकता है दोस्तों NEET 2022 का, लेकिन अभी काउंसलिंग इतनी डिले हो गई दोस्तों, जिससे सारा काम जो है वो लेट हो जाएगा। अभी काउंसलिंग आपकी फरवरी मार्च के अंदर खत्म होने वाली दोस्तों इस ईयर की, तो उसको देखते हुए आपका एग्जाम जो है अगस्त में ही लिया जा सकता है दोस्तों। बात ये भी चल रही है क्या NEET 2022 का एग्जाम दो बार कंडक्ट करवाया जा सकता है वन ईयर के अंदर दोस्तों, तो इस बात पर भी अभी चर्चाएं चल रही है। अगर दो बार होता है दोस्तों तो जुलाई और अगस्त में आपके दो अटेम्प्ट लिए जाएंगे। एक बार होता है दोस्तों तो मोस्ट प्रोबेबली आपका एग्जाम अगस्त में होने वाला है। लेकिन दोस्तों आप अपनी तैयारी जो है वो जुलाई के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.